Hello everyone, welcome to PhysicsWallah. आप सभी का अपने परिवार PhysiCS WALLAH में हार्दिक स्वागत है। बच्चों, इस सेशन में हम शुरुआत करने वाले हैं हिंदी के रिवीजन की। तो अपनी तैयारी को बनाने के लिए खास हम करने वाले हैं कुछ खास तरीके से रिवीजन। आइए सबसे पहले हम समझते हैं कि हम इस रिवीजन में पढ़ने क्या-क्या वाले हैं। तो बच्चों, इस रिवीजन सीरीज़ में सबसे पहले जो हम पढ़ने वाले हैं वो है हमारे चैप्टर वन का सारांश, यानी कि सूरदास जो हमारा पहला चैप्टर है कविता खंड, उसका हम सारांश पढ़ने वाले हैं। साथ ही साथ हम पढ़ने वाले हैं उसी चैप्टर के एमसीक्यूज, उसी चैप्टर से जो एमसीक्यूज आते हैं हम उनको सॉल्व करेंगे। और सबसे अंत में हम पढ़ने वाले हैं परीक्षा की दृष्टि से कौन-कौन से प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट हैं, कौन-कौन से प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से आ सकते हैं। तो आइए बच्चों शुरुआत करते हैं। देखिए, शुरुआत करने से पहले मैं आपका ध्यान एक चीज़ पर और ले जाना चाहूँगा, इस चैप्टर से किस तरीके के प्रश्न आ सकते हैं। बच्चों देखिए, इस चैप्टर से ना तीन तरीके से प्रश्न आ सकते हैं। पहला तो तरीका यही है कि आपको जो प्रश्न हो वो सीधे सीधे लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय के रूप में आ जाए। फिर दूसरा तरीका ये है प्रश्न पूछने का कि कोई एमसीक्यू पूछ लिया जाए आपसे, और सबसे अंत में हो सकता है क्योंकि ये कविता है तो ये पद्यांश के रूप में भी पूछी जा सकता है। तो इस बात को बच्चों हमेशा ध्यान रखिएगा, और हम जो रिवीजन करेंगे वो इसी फॉर्मेट में करेंगे हमेशा कि परीक्षा की दृष्टि से इस चैप्टर से क्या आ सकता है, क्या महत्वपूर्ण है। तो आइए बच्चों सबसे पहले हम समझते हैं तुलसीदास, सूरदास जी के पदों को। तो उसमें से जो पहला पद है वो इस प्रकार से है, तो तुम हो अति बड़ भागी, अपरस रहत स्नेह तगाते, नाहिन मन अनुरागी, पुरेन पात रहत जल भीतर, तारस देह न तागी, जो जल माह तेल की गागर, बूंद न ताको लागी, प्रीति नदी में पाव न वो रेव, दृष्टि न रूप परागी, सूरदास अबला हम भोरी, गुर चाटी ज्यों पागी। तो बच्चों हम इसके अर्थ को समझेंगे, पर अर्थ से पहले हम इसके कठिन कठिन शब्दों का अर्थ समझ लेते हैं। जैसे बड़भागी का अर्थ होता है भाग्यवान, स्नेह तगा, तगा का अर्थ होता है बेटा धागा, और मन अनुरागी, मन का मन का अर्थ होता है हमारा मन, चेतना, हमारी सोचने की। और अनुरागी मतलब होता है प्रेम भाव, यानी कि जो प्रेम करे उसको हम कहते हैं अनुरागी, ठीक है, या प्रेम का विषय। पुरेन पात मतलब पुरेन का अर्थ होता है कमल और पात का अर्थ होता है पत्ता। इस प्रकार से बच्चों यहाँ से जो जो कठिन शब्द थे क्या है, आइए अब इसका अर्थ समझते हैं। तो अर्थ इस प्रकार से है, गोपिकाएं व्यंग करती हुई कहती हैं। अब किससे व्यंग करती हैं भाई गोपिकाएं? तो गोपिकाएं व्यंग करती हुई कहती हैं उद्धव जी से। और उद्धव जी से व्यंग क्यों करती हैं भाई? क्योंकि उद्धव जी जो है ना वो गोपिकाओं के लिए योग का संदेश लेकर गए थे, और इस बात से गोपिकाएं बड़ी दुखी हो जाती हैं, और उद्धव जी और गोपिकाओं के बीच संवाद होता है, और इसी संवाद में हमें देखने को मिलता है ज्ञान, और प्रेम दोनों के बीच का संघर्ष। दूसरे शब्दों में हम कहें तो हमें देखने को मिलता है भक्ति और ज्ञान के बीच का संघर्ष। तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए, गोपिकाएं कहती हैं उद्धव जी से कि उद्धव जी आप बहुत ही बड़ भागी हैं, यानी भाग्यशाली हैं, जो कृष्ण प्रेम रूपी धागे से नहीं बंधे, अर्थात जिस प्रकार कमल का पत्ता जल में रहकर भीगता नहीं और जिस प्रकार तेल से भरी गगरी को पानी में डुबाने पर भी उस पर जल नहीं ठहरता, उसी प्रकार आप श्री कृष्ण के समीप होकर उनके प्रेम से वंचित रहे। प्रेम रूपी नदी में आनंद लेना या प्रेम रूपी नदी का आनंद लेना तो बहुत दूर की बात है, आपने तो उसे स्पर्श ही नहीं किया, परंतु हम तो सीधी साधी गोपियां हैं और हम श्री कृष्ण में उसी प्रकार अनुरक्त हैं। अनुरक्त यानी प्रेम भाव, यानी कि प्रेम करना, उसी प्रकार अनुरक्त हैं जैसे चींटियां गुड़ में अनुरक्त होती हैं। बच्चों, होता यह है कि उद्धव जी ना गोपियों को देते हैं योग का संदेश, योग का ज्ञान, और कहते हैं कि भाई प्रेम भाव छोड़ो, अब करो योग। इस बात पर गोपियां जो होती हैं वो उद्धव जी को उलाहना देना शुरू कर देती हैं, तर्क देना शुरू कर देती हैं कि ऐसे थोड़ी ना होता है, और कहती हैं कि उद्धव जी आप बहुत ही बड़भागी, बहुत ही भाग्यशाली हैं। अब कैसे भाग-, भाग्यशाली हैं तो इस बात को आगे कहती हैं गोपियां कि जिस तरीके से कमल का पत्ता होता है कि वो रहता पानी में है पर कभी भी उसको पानी स्पर्श नहीं कर पाता, और जिस प्रकार से तेल से भरी गगरी होती है, यानी कि तेल का जो मटका होता है उसको आप पानी में डुबो दीजिए और जब आप बाहर निकालिएगा तो आप देखेंगे उस पर तेल की एक बूंद भी ठहरी हुई नहीं मिलेगी, यानी कि वो जो सतह होती है मटके की वो कभी भी गीली नहीं मिलती। इस प्रकार से आप भी स्वयं कृष्ण के पास तो रहे हैं और आप दोनों में मित्रता भी है, परंतु आप उनके प्रेम से वंचित रह गए हैं। आगे गोपिकाएं कहती हैं कि आप बताइए कैसे विद्वान हैं कि आप कृष्ण के पास रहे हैं, आप कृष्ण प्रेम रूपी नदी के पास रहकर आए हैं, परंतु आपको उनका एक दर्शन, एक स्पर्श भी प्राप्त नहीं हुआ, प्रेम भाव का एक स्पर्श भी आपने प्राप्त नहीं किया। और फिर गोपिकाएं आगे कहती हैं कि देखिए आप तो विद्वान हैं, आप तो ज्ञान मार्गी हैं, आप तो ज्ञान को बड़ा मानते हैं, पर हम तो सरल हैं और सीधे स्वभाव वाली स्त्रियां, और हम कृष्ण में उसी प्रकार से अनुरक्त हैं जिस प्रकार से चींटियां गुड़ में अनुरक्त होती हैं, यानी कि जहाँ गुड़ होगा चींटियां वहाँ खिंची चली जाती हैं। इसी प्रकार से जहाँ कृष्ण होंगे, जहाँ कृष्ण का अनुभव होगा, जहाँ कृष्ण का भाव होगा, हम उसी प्रकार कृष्ण चले जाएंगे। तो बच्चों ये था अर्थ। अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले पद की ओर। तो हमारा अगला पद इस प्रकार से है, मन की मन ही मांझ रही, कही जाई कौन पे ऊधो, नाहिन परत कही, अवधि, अवधि यानी कालखंड या समय, आधार आस आवन की, तनमन बिथा, यानी व्यथा, पीड़ा, यथा सही, अब इन जोग संदेशी सुनी सुनी बिरहनी बिरह दही। दही मतलब होता बेटा जलना। चाहती हुती गुहार जितहि ते उतते धार बही। सूरदास अब धीर धरही क्यों मर्यादा न लही। बच्चों, इस पद में ना गोपिकाएं कहती हैं कि जो मेरे मन की बात है, जो मैं कहना चाहती हूँ, कह ही नहीं पाई हूँ। अगर कहना भी चाहूँ तो किससे कहूँ, क्योंकि ऐसी बात है कि हम कहना तो चाहते हैं पर कह नहीं पा रहे हैं। आइए इस अर्थ को हम सविस्तार समझते हैं मानक भाषा की दृष्टि से कैसे हम इस अर्थ को लिख सकते हैं। गोपियाँ उद्धव से कहती हैं कि हमारे मन की बात हमारे मन में ही रह गई है और अगर हम किसी से कुछ कहना भी चाहें तो कह नहीं सकते हैं। श्री कृष्ण के लौटने की प्रतीक्षा में हम इस वेदना को सहते रहे, पर आपके मुख से योग संदेश सुनकर हमारी विरह अग्नि और भी दीप्त हो गई है। इस स्थिति में हमें जिससे सहायता की अपेक्षा थी उनकी ओर से ही दुख की धारा प्रवाहित हो गई है। अब हमें भी मर्यादा क्यों धारण करें, जब श्री कृष्ण ने ही स्वयं मर्यादा का मान नहीं रखा। अब मर्यादा भी किस प्रेम की मर्यादा है। अब इसके बेटा अर्थ को हम समझते कि वास्तव में गोपियां उद्धव जी से ये कहती हैं कि हमें जहाँ से इच्छा थी कि हम अपनी पीड़ा उनसे व्यक्त करें, हम उनसे बात कहें, वो बात हम कह ही नहीं पाए हैं और हमारी वो बात मन में ही रह गई है। दूसरा, हमें इस चीज़ का भरोसा था कि स्वयं लौट कर आएंगे, पर वो स्वयं तो लौट कर नहीं आए, उन्होंने पहुंचा दिया आपको, और आपको ऐसे भी नहीं पहुंचाया कि जाओ हालचाल पूछ के आ जाना, उन्होंने आपको पहुंचाया योग के संदेश के साथ। और जब योग का संदेश इन्होंने सुना गोपी, तो उनका जो मन था, जो उनके मन कृष्ण के प्रति प्रेम था, प्रेम ना पीड़ा में बदल गया। बताइए, हम तो प्रेम करते हैं कृष्ण से, और कृष्ण स्वयं ना आकर हमारे लिए योग का संदेश दे। इस तरीके से वो कह रही थी इस पद में, जहाँ से हमें सहायता की उम्मीद थी वहां से धार बह चुकी है, धार बह गई है, दुख की धार बह गई है। बच्चों, तरीके से हमने इस पद को समझ लिया है, आइए बढ़ते हैं आगे। अगला जो पद है बच्चों, पद को पद जो है ना परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है, और ये जो पद है ना भाव की दृष्टि से भी इम्पोर्टेंट है। तो आइए इसको समझते हैं। ये इतना सबसे पहले ना जो पद है वो इस प्रकार से है। हमारे हरि हारिल की लकड़ी, मनक्रम वचन नंद और नंदन, यह दृढ़ करी पकड़ी, जागत सोवत स्वप्न दिशि निशि कान्ह कान्ह जकरी। गोपी, अब इसका बेटा अर्थ समझ लेते हैं। गोपियां उद्धव से कहती हैं, हे उद्धव, हमारे लिए कृष्ण हारिल के पंजों में दबी लकड़ी के समान है। जिस तरह हारिल अपने पंजों में दबी लकड़ी को किसी भी परिस्थिति में नहीं छोड़ता, उसी प्रकार जागते सोते स्वप्न में, यानी कि सपने में, दिन और रात में हमें कृष्ण नाम की रट लगी रहती है। बच्चों, यहाँ पर जो है ना गोपिकाएं ये कहती हैं उद्धव जी से हारिल, अब एक हारिल एक पक्षी होता है बच्चों, की विशेषता ये है कि वो अब हमेशा अपने पैर में लकड़ी दबाकर बैठता है, चाहे स्थिति कोई भी हो, परिस्थिति कोई भी हो, हारिल के पैर में लकड़ी जरूर होती है। का उदाहरण देते हुए गोपिकाएं उद्धव जी से कहती हैं कि इस तरह हारिल अपने पंजों में लकड़ी दबाकर बैठता है, अपने पैरों में लकड़ी दबाए घूमता रहता है, उसी तरीके से हमारे जीवन में कृष्ण है, सोते जागते उठते बैठते हमेशा कृष्ण नाम की रट को लेकर ही जीती। इसके आगे गोपिकाएं कहती हैं बच्चों कि सुनत जोग लागत है ऐसो ज्यों कर ई ककरी, तो, तो व्याधि हमको ले आए देखी न सुनी करी, यह तो सूर तिन्ही ले सौंपो जिनके मन चकरी। अब बेटा चकरी एक हमारे यहाँ खिलौना भी होता है चकरी, जिसको बच्चे छोटे छोटे खेलते हैं। तो आइए अब इसका अर्थ समझते हैं, बड़ा प्यारा अर्थ है। गोपिका आगे कहती हैं कि तुम्हारे मुंह से योग साधना का संदेश हाँ हमें ऐसी कड़वी ककड़ी के समान अरुचिकर लगता है, तुम हमारे लिए ऐसी व्याधि ले आए हो जो ना तो हमने कभी सुनी है और ना ही देखी है। आगे गोपिकाएं कहती हैं कि उद्धव योग की बातें उनसे कहो, यानी कि उनसे करो योग की बातें जिनके हृदय में भटकन है, यानी जिनके हृदय में चंचल है। गोपिकाएं चंचलता है, तो गोपिकाएं उद्धव जी से कहती हैं आपके मुंह से योग की बातें ना हमें ऐसी लगती है जैसे कड़वी ककड़ी हो, और आप ऐसी व्याधि योग के रूप में आप हमें ऐसी व्याधि के बारे में बता रहे हैं जो ना तो हमने आज तक देखी है और ना ही सुनी है। फिर ये आगे कहती हैं गोपिकाएं कि ये व्याधि जो है ना, ये जो योग है ना, वो बात उनसे करो जाके जिनके मन में चंचलता है, यानी कि जिनका मन चक्री की तरह यहाँ का वहाँ वहाँ का वहाँ घूमता रहता है। तो इस प्रकार से गोपिकाएं उद्धव जी को उलाहना देती हैं। अगला छंद देखते हैं, अगला पद देखते हैं। अगला पद इस प्रकार से है, हरि है राजनीति पढ़ी आए, समझी बात कहत मधुकर के समाचार सब पाए, एक अति चतुर होते पहले ही अब गुरु ग्रंथ पढ़ाए, बड़ी बुद्धि जान सो उनकी जोग संदेश पठाए। अब देखिए बच्चों, अगले पद में ना गोपिकाएं ये कहती हैं कि हरि है राजनीति पढ़ी आए, मतलब कृष्ण भगवान ने क्या है कि राजनीति पढ़ ली है। और ये बात हम कब जान गए थे कि जैसे ही आप आए और हम जान गए थे। क्या कहती हैं गोपिकाएं कि समझी बात कहत मधुकर के। अब बेटा मधुकर का यहाँ जो अर्थ है ना वो उद्धव जी से लिया गया है। बात को हमेशा नोट कि कभी कभी कविताओं में उपमा देकर किसी को संबोधित किया जाता है। जैसे यहाँ मधुकर का जो संबोधन है ना बच्चों, वो उद्धव जी के लिए है, क्योंकि समझी बात कहत मधुकर। जैसे मैं आपकी बात समझ गया था जैसे ही आप आए थे और आपने अपनी बात कही थी, मैं समझ गया था कि आप क्यों आए हैं। ये बात कहती हैं गोपिकाएं। समाचार सब पाए, यानी सारी बात मैं आपकी समझ गया था जैसे ही आपने बात कही थी। अब आगे देखिए गोपिका क्या कहती हैं, एक अति चतुर हते पहले ही, यानी कि कृष्ण भगवान पहले से ही चतुर चतुर थे और अब तो उन्होंने गुरुओं से राजनीति की शिक्षा भी ले ली है, इसलिए वे और चतुर हो गए हैं। और इसका प्रमाण क्या है कि बुद्धि बढ़ गई है और उसी बड़ी बुद्धि का प्रमाण है कि उन्होंने योग संदेश पहुंचाया है। वो स्वयं नहीं आए हैं, उन्होंने योग का संदेश पहुंचाया है। तो आगे बढ़ते हैं, अगले पद हैं। देखिए ये उसी पद का आधा हिस्सा है बच्चों। अब यहाँ देखिए गोपिकाएं क्या कहती हैं। ऊधो भले लोग आगे के परहित ढोलत धाये, अब अपने मन फेर पाही है चलत जू हुते चुराए। ते अनीति करे आपुन ये और अनीति छुड़ाए, राजधर्म तो यह सूर जो प्रजा न जाही सताए। क्या कहती हैं आगे उद्धव से कि उद्धव जी पहले के जो लोग थे ना, वो बड़े ही सरल थे, वो बड़े ही अच्छे थे कि दूसरों की चिंता के लिए दौड़े चले आते थे, के कष्ट के निदान के लिए चले आते थे। पर आजकल के लोग वैसे नहीं हैं, आजकल के लोग बड़े शरारती हैं, जैसे आप ही हैं कि आप योग का संदेश लेकर आए। आगे गोपिकाएं कहती हैं कि फिर भी मथुरा जाते समय कृष्ण ने हमारा मन चुरा लिया था और आज हम कामना करते हैं कि हम वो मन वापस ले लेंगे। पर ये तो अनीति है कि कृष्ण मथुरा गए थे लोगों का अन्याय दूर करने के लिए, जो राजा लोग अन्याय कर रहे थे उस अन्याय से आम जनता को मुक्ति देने के लिए, पर आज वो स्वयं हमारे साथ अन्याय कर रहे हैं। और राजा का ये धर्म होता है कि राजा अन्याय ना करे, राजा अपनी प्रजा का पालन करे, राजा अपनी प्रजा को बड़े ही अच्छे तरीके से रखे। तो इस प्रकार से कृष्ण हमारे साथ अन्याय कर रहे हैं। बच्चों इस प्रकार से हमने इनके सभी पदों का अर्थ समझ लिया है। अब बढ़ते हैं बच्चों ऑब्जेक्टिव तरफ, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्नों की तरफ। तो इसी क्रम में हमारा जो पहला प्रश्न है उस प्रकार से है, हारिल की लकड़ी से क्या तात्पर्य है। अब देखिए, हारिल एक पक्षी होता है जो अपने पैरों में लकड़ी दबाकर बैठता है। हारिल की लकड़ी यानी कि कौन, इसका उत्तर हमें जानने के लिए पढ़ने होंगे विकल्प। हमारा पहला विकल्प चिड़िया से, दूसरा विकल्प है गोपियों से, तीसरा विकल्प है उद्धव से और अंतिम विकल्प है कृष्ण। तो हारिल की लकड़ी, हारिल देखिए गोपिका क्या कहती हैं कि हमारे हरि हारिल की लकड़ी। हारिल मतलब हारिल कौन हुआ यहाँ, कहने का अर्थ ये हुआ कि हारिल हुई गोपियाँ, और हारिल की लकड़ी कौन हुआ, हारिल की लकड़ी हुए कृष्ण। हमारा सही आंसर होगा कृष्ण बेटा, सही उत्तर होगा वो होगा कृष्ण। अगले प्रश्न की ओर, मधुकर शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ है? तो हमारा जो पहला विकल्प है बच्चों वो इस प्रकार से है, मन के लिए, उद्धव के लिए, कृष्ण के और भ्रमर के लिए। तो पद में जैसे ही कहा था ना, गोपिकाएं क्या कहती हैं, समझी बात कहत मधुकर, गोपिकाएं कहती हैं समझी बात। तो देखिए हमारा जो उत्तर होगा वो होगा उद्धव के लिए। हमारा दूसरा उत्तर है वो सही होगा। अब इस बात को समझ लीजिए भाई दूसरा उत्तर क्यों, कि गोपिकाएं उद्धव से कहती हैं कि जैसे ही तुम आए थे ना, हम समझ गए थे कि तुम क्यों आए हो, और उसी बात में, उस लाइन में वो कहती हैं कि समझ ही बात कहत मधुकर की। तो हमारा जो उत्तर है वो बी सही होगा। अब आगे बढ़ते हैं तीसरे ऑब्जेक्टिव को देखते हैं। प्रश्न है वो किस प्रकार, पुरेन पात की उपमा किससे दी गई है? विकल्प है हमारे सामने कृष्ण को, गोपियों को, सूरदास को और उद्धव को। तो देखिए बच्चों, हमारी उपमा दी गई है ना, गोपी क्या ही कहती हैं, किससे कहती हैं? उद्धव से ही कहती हैं। आप कैसे हैं? कमल के पत्ते के समान है। और कमल के पत्ते में क्या गुण होता है? तो कमल के पत्ते में गुण ये होता है कि वो पानी से कभी भी भीगता नहीं है, रहता तो पानी के बीच में है पर कभी भी पानी से भीगता नहीं है। उस प्रकार स्वयं उद्धव जी हैं कि रहते तो वो कृष्ण के सानिध्य में हैं, मगर वो कृष्ण से प्रेम नहीं कर पाते हैं। बच्चों बढ़ते हैं आगे और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न किस प्रकार से है। तो देखिए अगला प्रश्न है, विरह अग्नि में कौन जल रहा था या कौन जल रहा है? हमारे विकल्प हैं कृष्ण, उद्धव, मधुकर और सबसे अंतिम विकल्प है गोपियां। तो बच्चों विरह में कौन जल रहा था? कहाँ थे? कृष्ण तो मथुरा में थे, उद्धव योग का संदेश लेकर गए थे। मधुकर का अर्थ होता है भंवरा, और गोपियां ही कहती हैं ना कि तनमन व्यथा सही, यानी कि हमने कैसी व्यथा सही है जो तनमन को झुलसा दे, ऐसी व्यथा को सहा है। तो हमारा जो सही विकल्प है, जो हमारा उचित उत्तर है, वो है गोपियां। विरह अग्नि ना गोपियों ने सही थी। पढ़ते हैं बेटा अगले प्रश्न की। गोपियां किसकी प्रतीक्षा कर रही थीं? अरे विकल्प में पहला विकल्प है वो कृष्ण के संदेश की, उद्धव की, योग के संदेश की या कृष्ण की। तो बेटा कहती हैं ना गोपियां, क्या कहती हैं उद्धव जी से कि अवधि असार आस आवन की, मतलब कृष्ण की लौटने की जो समय है, जो कृष्ण के लौटने की अवधि है, उसका आधार लेकर तनमन व्यथा सही। तो तो विकल्प है वो क्या है? कृष्ण, यानी कि विकल्प क्रमांक चार। बच्चों बढ़ते हैं आगे और अगला प्रश्न देखते हैं। किसने प्रेम की मर्यादा का मान नहीं किया था? नहीं किया था बेटा। पहला जो विकल्प है वो है गोपियां। तो गोपियां तो विरह वेदना के मारे व्याकुल हो उठी थी, उचित उत्तर नहीं हो। उद्धव जी जो है ना वो योग का संदेश देने के लिए गए थे, तो ये हमारा उचित उत्तर। और कृष्ण, गोपियां ही कहती हैं कृष्ण ने क्या किया था? मर्यादा ना नहीं, यानी कि कृष्ण ने ही प्रेम की मर्यादा का मान नहीं रखा था। तो हमारा उचित विकल्प क्या हो गया? हमारा विकल्प है उचित विकल्प कृष्ण। चलिए बच्चों बढ़ते हैं आगे।
देखिए अगला विकल्प है, अगला जो प्रश्न है वो इस प्रकार से है, गोपियों ने किसे कड़वी ककड़ी कहा है? योग को, कृष्ण को, विरह वेदना को और तेल की मटकी को। तो देखिए गोपियों ने उद्धव से क्या कहा था योग के विषय में? तो क्या संदेश देने गए थे? योग का संदेश देने गए थे। तुम्हारा जो उचित उत्तर होगा, जो सही विकल्प होगा, वो होगा योग। चलिए बच्चों बढ़ते हैं आठवें प्रश्न की ओर। हमारा आठवां प्रश्न प्रकार से है, गोपियों ने किसे बड़भागी कहा है? अरे विकल्प जो दिए गए हैं वो इस प्रकार से हैं। पहला विकल्प है सूरदास, दूसरा विकल्प है स्वयं को, तीसरा विकल्प है उद्धव जी को और अंतिम विकल्प है कृष्ण को। तो गोपियों ने पहले ही कहा था, सबसे पहले क्या कहा था? पहले पद की पहली लाइन में कहा था कि उद्धव अति बड़भागी हैं। क्या है? अति बड़भागी। तो हमारा जो विकल्प क्रमांक तीन है यह उचित उत्तर है बच्चों। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगले विकल्प में हम क्या पूछा जाए। बच्चों हमारा अगला विकल्प इस प्रकार से, अगला जो प्रश्न है वो इस प्रकार से है, गुर चाटी जो पागी में गुर यानी कि गुड़ से क्या आशय है? तो विकल्प इस प्रकार से हैं, प्रेम, योग, उद्धव या कृष्ण। चार विकल्प हैं। अब इन चार विकल्प में से सही कौन सा है, जरा सोचिए और बताइए। कहती है ना सूरदास अबला हम भोरी, गुर चाटी जो पागी। अबला हम भोरी मतलब हम कैसी स्त्रियां हैं जो सरल हैं और कैसे प्रेम करती हैं। जैसे चींटियां गुड़ से प्रेम करती हैं वैसे ही हम कृष्ण से प्रेम करते हैं। गुड़ की तुलना किससे की गई बेटा? कृष्ण से। तो उत्तर हुआ कृष्ण। आइए बच्चों अब बढ़ते हैं दसवें विकल्प की ओर। हमारा दसवां कौन सा है, क्या हमसे पूछा विकल्प में? गोपियों के अनुसार योग की शिक्षा किसे देना चाहिए? विकल्प इस प्रकार से हैं, जिन्हें कृष्ण से प्रेम नहीं है। दूसरा विकल्प है जो ज्ञान मार्ग की उपासना करते हैं। दूसरा विकल्प है वे लोग जिनके मन में भटकन है। और चौथा विकल्प है उपयुक्त में से कोई नहीं। बच्चों योग की शिक्षा किसे देना चाहिए, ये बात गोपियों ने बहुत साफ तरीके से बताई थी कि योग की शिक्षा उन्हें देना चाहिए जिनके मन में क्या हो, भटकन हो, यानी जिनका मन चंचल हो, जिनका मन एक जगह कभी भी स्थिर ना रहता हो। बच्चों इस प्रकार से हमने विकल्प यानी कि एमसीक्यूज को सॉल्व किया। अब बढ़ते हैं बच्चों परीक्षा उपयोगी प्रश्नों की, कि परीक्षा की दृष्टि से कौन-कौन से प्रश्न जो हैं वो बहुत महत्वपूर्ण हैं, यानी कि कौन-कौन से ऐसे प्रश्न हैं जो परीक्षा में आ सकते हैं। देखिए यहाँ एक चीज़ और समझ लीजिएगा बच्चों कि आपका प्रश्न आने का तरीका है वो इस प्रकार से है कि दो नंबर के प्रश्न, नंबर के प्रश्न, चार नंबर के प्रश्न। ये आपका बेटा मार्किंग है, इतने नंबर के ही प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे परीक्षा में। तो इस वाले में, इस वाले चैप्टर में हमने ये ध्यान रखा है कि जहाँ से भी कितने प्रश्न इस चैप्टर से बन सकते हैं परीक्षा की दृष्टि से और आ सकते हैं, उन सारों के सारे प्रश्नों का रिवीजन हम कर लें। तो इसी क्रम में जो हमारा पहला प्रश्न है वो इस प्रकार से है, गोपियों द्वारा उद्धव को बड़भागी कहने में क्या व्यंग निहित है? यानी कि गोपियां उद्धव को बड़भागी क्यों कहती हैं भाई? तो इसका सीधा सा आंसर ये है, गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहते हुए व्यंग करती हैं। का आशय यह है कि उद्धव भाग्यशाली होते हुए भी भाग्यशाली नहीं हैं। वास्तव में वो भाग्यशाली नहीं है, क्योंकि वो कृष्ण के पास तो रहते हैं, यानी कि कृष्ण के सामीप्य को तो उन्होंने प्राप्त कर लिया है, वो कृष्ण परम मित्र हैं, पर उन्होंने कृष्ण के प्रेम को नहीं पा पाया है और इसी कारण वो प्रेम की महिमा से अनभिज्ञ हैं कि प्रेम का महत्व क्या है, प्रेम की महिमा क्या है, इन सारी बातों से वो अनभिज्ञ हैं। प्रकार से गोपियां उन्हें बड़भागी कहकर उलाहना देती हैं। आइए बच्चों बढ़ते हैं अगले प्रश्न की। देखिए बच्चों अगला प्रश्न इस प्रकार से है, उद्धव के व्यवहार की तुलना किस किस से की गई है? देखो बच्चों, उद्धव के जो व्यवहार की तुलना है ना, वो दो चीज़ों से की गई है। पहली चीज़ की गई है पुरिन पात, मतलब किससे? कमल के पत्ते से की गई है। और दूसरी तुलना किससे की गई है कि तेल मटके से, यानी कि जल में रखे तेल की मटकी से। अब ये तुलना क्यों की गई है? तो देखो बच्चों, हमेशा ना जैसे कमल का पत्ता होता है, उसके अंदर क्या विशेषता है कि वो रहता तो जल में है पर जल से कभी भी भीगता नहीं है। इसी प्रकार उद्धव है कि कृष्ण के साथ रहते हैं मगर कृष्ण से प्रेम नहीं कर पाए, कृष्ण के उस प्रेम स्वरूप को वो जान नहीं पाए। और ऐसा ही होता है कि तेल के मटके के साथ, तेल से भरी गगरी है, उसको पानी में कितना भी डुबो दीजिए, जब भी आप बाहर निकालेंगे तो आप देखेंगे बाहरी सतह है ना, उस पर कभी भी तेल की एक बूंद ठहरी हुई नहीं मिलेगी। उस प्रकार से ये दो उपमाएं देती हैं गोपिकाएं उद्धव जी को। आगे बढ़ते हैं बेटा, अगला प्रश्न देखते हैं हमारा। अगला प्रश्न इस प्रकार से है, उद्धव द्वारा दिए गए योग संदेश ने गोपियों की विरह अग्नि में का काम कैसे किया? बात को समझ लेते हैं बच्चों। क्या गोपियां श्री कृष्ण के आगमन की आशा में दिन गिन रही थीं, वे कृष्ण प्रेम में डूबी हुई उनकी प्रतीक्षा कर रही थीं। कृष्ण उनकी विरह वेदना को समझेंगे।
एवं इस वेदना से मुक्ति प्रदान करेंगे। परंतु श्री कृष्ण ना तो स्वयं आते हैं और ना ही उनकी पीड़ा का निदान करते हैं, बल्कि कृष्ण योग संदेश देने के लिए उद्धव को भेज देते हैं। विरह की अग्नि में जलती हुई गोपियों को उद्धव का योग साधना करने का उपदेश बड़ा ही दुखी कर देता है। इस प्रकार उद्धव का उपदेश गोपियों के हृदय में जल रही विरह अग्नि में घी का काम करता है और उस विरह अग्नि को प्रज्वलित कर देता है। तो बेटा, होता यह है कि गोपिकाएं ना जो होती हैं वो कृष्ण का इंतजार कर रही होती हैं कि कृष्ण मथुरा से एक ना एक दिन लौट कर आते हैं और हमसे हमारी व्यथा पूछेंगे, हमारी व्यथा का निदान करेंगे। पर होता इससे बिल्कुल विपरीत, स्वयं नहीं आते हैं बल्कि उद्धव को पहुंचाते हैं और उद्धव आकर योग का संदेश देते हैं। जब गोपिकाएं योग का संदेश सुनती हैं उनके अंदर की जो इंतजार करने की शक्ति थी जवाब दे जाती है और बहुत दुख होता है। बताइए, हम तो कृष्ण का इंतजार कर रहे थे पर कृष्ण ने तो योग का संदेश पहुंचा दिया। और एक साधारण सा मनोविज्ञान का नियम भी है कि हम किसी भी चीज़ को का अगर इंतज़ार करें, किसी के वेट करें और वो चीज़ ना मिले, बड़ा दुख होता है। उस प्रकार से उद्धव का योग संदेश गोपिकाओं के मन में जल रही व्यथा की अग्नि को और भड़का देता है। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, गोपियों ने उद्धव से योग की शिक्षा कैसे लोगों को देने की बात कही है? तो इस प्रकार से बच्चों, गोपियों ने उद्धव से योग की शिक्षा ऐसे लोगों को देने की बात कही है जिनका मन चक्री की तरह है, अर्थात जिनका मन चंचल है और जिनका मन इधर उधर भटकता रहता है, एवं इसी चंचलता के कारण उनकी इंद्रियां व मन उनके बस में नहीं रहते। देखो बच्चों, योग ना बाहर से भीतर तक की यात्रा होती है और ये हमें बहुत ही सबल बनाती है। तो इस बात को जानते हुए उद्धव जी जो थे वो गोपिकाओं को योग का संदेश देते, पर गोपिकाएं क्या कहती हैं, भाई हम तो एकनिष्ठ प्रेम में विश्वास रखते हैं, हम तो प्रेम भक्ति भाव को ही मानते हैं, आप योग की बात उनसे कहिए जिनका मन चंचल है, जिनका मन यहाँ वहाँ भटकता रहता है। तो इस प्रकार से गोपिकाएं योग के प्रति अपनी भावना को व्यक्त करती हैं। आइए बढ़ते बेटा अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है प्रकार से है, गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या होना चाहिए? तो देखिए, गोपिकाओं ने कहा राजा के धर्म की गोपियों के अनुसार राजा का धर्म अपनी प्रजा के अधिकारों की रक्षा करना एवं प्रजा को अन्याय से बचाना है। साथ ही साथ राजधर्म का पालन करते हुए अपनी प्रजा का हित चिंतन करना और उनकी कुशलता का ध्यान रखना ही एक राजा का धर्म है।
क्या कहती हैं बेटा उद्धव से बात करते हुए कि एक राजा का ये धर्म है कि वो अपनी प्रजा को सताए ना, पर कृष्ण वापस ना आकर हमें सता रही हैं। इस प्रकार से गोपिकाएं उद्धव को राजधर्म का ज्ञान देती हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, गोपियां कृष्ण से अपना मन वापस क्यों लेना चाहती? का उत्तर इस प्रकार से है, गोपियों को लगता है कि कृष्ण द्वारका जाकर राजनीति के मर्मज्ञ हो गए। मर्मज्ञ बेटा शब्द का अर्थ होता है किसी विषय को बहुत गहराई से, बहुत बारीकी से जानना कहलाता है मर्मज्ञता। एक ऐसा गुण जब आप किसी विषय को या किसी वस्तु को बहुत बारीकी से जाने लगते, कहा जाता है कि आप उस विषय के मर्मज्ञ हो गए। आइए आगे बढ़ते। गोपियों के अनुसार श्री कृष्ण पहले ही चतुर थे और अब गुरु से ग्रंथों को पढ़कर वे पहले से भी अधिक चतुर हो गए हैं और इसलिए वे गोपियों से मिलने के बजाय योग की शिक्षा देने के लिए उद्धव को गोपियों के पास भेजते हैं। कृष्ण के इस आचरण से गोपियों का हृदय और भी आहत हो जाता है। श्री कृष्ण में आए इन्हीं परिवर्तनों को देखकर गोपियां श्री कृष्ण से अपना मन वापस लेने की इच्छा करती हैं। देखो बच्चों, होता ये है कि गोपिकाएं करती हैं लंबे समय पर कृष्ण स्वयं नहीं आते हैं, योग का संदेश पहुंचा देते हैं। तो तब जब ये बात गोपिकाओं को पता चलती है, गोपिकाएं कहती हैं कि भाई कृष्ण बहुत बड़े राजनीतिक और ये उनके राजनीतिक होने का प्रमाण है कि वो स्वयं नहीं आए हैं, उन्हें उद्धव को पहुंचा। और अब ऐसा व्यवहार हमें कार्य नहीं है कि कृष्ण जो है हमारा हृदय वापस कर दें, हमारा जो प्रेम है, हमारा जो मन है वो वापस कर दें। चलो बच्चों बढ़ते हैं आगे और अगला प्रश्न देखते हैं। आठ है, हमारे हरि हारिल की लकड़ी के माध्यम से गोपियां क्या कहना चाहती? तो हारिल लकड़ी के माध्यम से गोपिकाएं कहना चाहती हैं, इस प्रकार हारिल पक्षी जो होता है वो अपने पंजों में लकड़ी दबाए रहता है, किसी भी रहे, किसी भी परिस्थिति में रहे, उसके पैरों में हमेशा लकड़ी दबी रहती है। इसी प्रकार गोपिकाओं के मन में कृष्ण स्थापित हैं कि सोते जागते उठते बैठते स्वप्न में हमेशा ही कृष्ण नाम की रट लगाए रहती हैं। चलिए बच्चों बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, गोपियों का योग साधना के प्रति दृष्टिकोण स्पष्ट कीजिए। देखिए बच्चों, गोपियां कहती हैं उद्धव जी से तर्क करते हुए कहती हैं, क्या कहती हैं कि आपका योग संदेश हमारे लिए कड़वी ककड़ी के समान है। योग की शिक्षा हमारे लिए ऐसी व्याधि के समान है जिसे हमने पहले ना कभी देखा है और ना ही सुना है। अब जब हमने इसको सुना ही नहीं, देखा ही नहीं, तो हम कैसे योग को स्वीकार कर लें? और आगे गोपिकाएं क्या कहती हैं, योग की बात उनसे कहिए जाके उद्धव जी जिनके मन में भटकन है, यानी कि जिनका मन यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ भटकता ही रहता है। इस प्रकार से गोपिकाएं योग के विषय में अपने मन को स्पष्ट करती हैं। आइए बच्चों बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न इस प्रकार है, उद्धव परम ज्ञानी होने पर भी गोपियों से क्यों हार गए? भाई उद्धव जी तो परम ज्ञानी थे, परम विद्वान थे, भाई कृष्ण के भक्त भी थे और कृष्ण के सखा भी थे। इतना विद्वान व्यक्ति, पढ़ी लिखी गोपिकाएं तो थी ही नहीं, अब उनसे कैसे हार गया, कैसे? तो आइए इस प्रश्न का जवाब हम ढूंढ इस उत्तर। इस बात में कोई संशय नहीं कि उद्धव परम ज्ञानी थे, परंतु वे गोपियों के आगे ठहर ना सके, क्योंकि गोपियों का कृष्ण प्रेम एकनिष्ठ होने के साथ साथ, एकनिष्ठ मतलब एक ही चीज का आधार लेना, यानी कि एक ही चीज पर आस्था रखना। देखिए, एकनिष्ठ होने के साथ साथ वास्तविक भावनाओं के अनुभवों से युक्त था। गोपियों ने प्रेम के आनंद एवं पीड़ा दोनों का अनुभव किया था। वहीं उद्धव कोरी तार्किक बातों से ठोस अनुभव वाली गोपियों को समझाना चाहते थे, परंतु अनुभव तर्क से कई गुना अधिक श्रेष्ठ होता है, इसलिए उद्धव गोपियों से हार गए। तो बच्चों बहुत सरल सी बात है कि हमेशा जीवन में आप जब जीवन को शुरू करते हैं और बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं जीवन आगे, तो आपके पास अनुभव भी आते हैं और आपके पास तर्क भी आते हैं। जैसे आपको ये अनुभव है कि अच्छा पढ़ने से नंबर अच्छे आते हैं, हमारे ज्ञान की वृद्धि होती है, और तर्क ये भी कहता है भाई पढ़ लेंगे, आज खेल लेते हैं, कल पढ़ लेते हैं, तर्क है, ये कल्पना है। अब होता यह है कि अनुभव जो होता है वो वास्तव में सत्य होता है, ठोस सत्य होता है, अनुभव कर लिया है। और तर्क कई बार क्या होता है, हमारी कल्पना भी हो सकती है, हमारे सोचने का एक तरीका भी हो सकता है। तो गोपिकाएं जीवन में वास्तविक तर्क को जीती, अनुभव को प्राप्त किया हुआ था, और उद्धव जी जो थे वो केवल और केवल ज्ञान मार्ग पर थे, हर चीज़ को बुद्धि से तोलते थे। और जीवन में जब भी आप अनुभव को स्थान दीजिएगा तो आपको सटीक उस समय सही निर्णय मिलेंगे। तो गोपिकाएं जीत जाती हैं और उद्धव जी हार जाते हैं। चलिए बच्चों बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न इस प्रकार से है।
गोपियों के मन की बात मन में ही क्यों रह गई? देखिए बच्चों, उत्तर इस प्रकार से है। गोपियां अपने मन की व्यथा श्री कृष्ण से कहना चाहती थी, परंतु श्री कृष्ण लौटकर नहीं आते हैं, जिस कारण गोपियां अपनी पीड़ा से कह नहीं पाती। इसलिए वे उद्धव से कहती हैं कि उनके मन की जो बात थी, यानी कि उनके जो मन में पीड़ा थी, उनके मन में ही रह गई है। चलिए बच्चों, बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगले प्रश्न में क्या कुछ है खास। गोपियां उद्धव की तुलना पुराने जमाने के लोगों से करते हुए क्या कहती हैं? बच्चों, गोपिकाएं जो होती हैं वो उद्धव जी तुलना करती हैं पुराने लोगों से और क्या कहती हैं? कहती हैं कि भले लोग पहले के, यानी कि पहले के जो लोग थे ना उद्धव जी, वो बहुत ही अच्छे थे, वो बहुत ही भले लोग थे, जो दूसरों के हित चिंतन में यानी कल्याण के लिए दौड़े चले आते थे। पर आज के जो लोग हैं ना, जैसे कि आप बिना स्वार्थ के तो कहीं जाते नहीं, और आप लाए भी है तो हमारे लिए क्या लाए हैं? आप हमारे लिए लाए हैं योग का संदेश, तो संदेश हमारे तन मन को विरह की अग्नि में जला देने वाला है। बच्चों, इस प्रकार से हम उत्तर जान लिया। आइए बढ़ते हैं आगे। गोपियों ने यह क्यों कहा कि कृष्ण ने राजनीति पढ़ ली है? अब इसका उत्तर समझ लेते हैं बच्चों। गोपियां कृष्ण के लौट के आने की प्रतीक्षा कर रही थीं, परंतु कृष्ण स्वयं न आकर उद्धव द्वारा योग का संदेश भेज देते हैं। योग संदेश को सुनकर गोपियां बहुत ही दुखी होती हैं और उलाहना देते हुए कहती हैं कि कृष्ण अब एक कुशल राजनीतिज्ञ हो गए हैं, तो स्वयं न आकर योग का संदेश भेज रहे हैं। एक तो पहले से ही चतुर थे और ऊपर से गुरुओं का सानिध्य प्राप्त कर कर, सानिध्य मतलब साथ बेटा, संगत, एक शब्द है हिंदी में सानिध्य। तो इस शब्द का जो अर्थ होता है बच्चों, वो होता है साथ पा लेना या संगत कर लेना। सानिध्य तो कहते हैं गुरु सानिध्य। तो आप गुरु का सानिध्य पा लेते हैं ना, तो विद्या आपकी फिर ऐसी विद्या आपको प्राप्त होती है जिसका कोई तोड़ नहीं होता है। तो इसी बात को कहती हैं गोपिकाएं, भाई उन्होंने विद्या तो पाली है मगर राजनीति की विद्या पाई है और उसी का वो प्रदर्शन कर रहे हैं। बुद्धि इतनी विकसित हो गई है, कृष्ण स्वयं नहीं आए हैं, उन्होंने अपने आने की अपेक्षा उद्धव जी को भेजा, यानी कि आपको भेज दिया। बच्चों इस प्रकार से हम, है ना, आइए बढ़ते। बच्चों इस प्रकार से हमने पाठ के सारे प्रश्नों जाना, समझा और इस पाठ का विधिवत रिवीजन कर लिया है। आइए मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।